हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका mukulstudy में। दोस्तों आज से 12th class की फिजिक्स की क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ। ओके, तो फर्स्ट chapter आज हम लोग पढ़ेंगे वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र। दोस्तों इसमें जितना भी टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, ठीक है, देख लीजिए। इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे वैद्युत आवेश, ओके, इसके बाद आवेश संरक्षण का नियम, तीसरा है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, चौथा है कूलाम का नियम, पांचवा है गॉस का प्रमेय, उसके बाद आपका छठा है इलेक्ट्रॉन वोल्ट और आपका सातवां हो जाएगा वैद्युत फ्लक्स, ठीक है। इन सातों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ओके दोस्तों, ये 12th exam के लिए आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो आपकी परीक्षा में आए ना, सभी के सभी ये 100% इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, ये आपके डायरेक्ट पेपर में हिट करेंगे। ओके, तो ध्यान से पढ़िएगा और उसको याद रखिएगा। ओके दोस्तों, इस तरह जैसे फिजिक्स का है ऐसे ही हम लोग केमिस्ट्री का भी करेंगे और मैथ का भी करेंगे। ओके ठीक है, आप लोग अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फर्स्ट है वैद्युत आवेश, ठीक है। वैद्युत आवेश क्या है? देखिए वैद्युत आवेश द्रव्य का वह गुण है जिसके कारण वह विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है। वैद्युत आवेश क्या है? वैद्युत आवेश क्या है आपका? देखिए द्रव्य का वह गुण, कोई भी द्रव्य है उसका वह गुण जो विद्युत, ठीक है, तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक, ठीक है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक प्रभाव उत्पन्न करता है तथा उनका अनुभव करता है, ठीक है, क्या कहलाता है? वैद्युत आवेश। ओके, ये दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? धनावेश और ऋणावेश, ये आपको पता है ना, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज, ठीक है, पॉजिटिव और निगेटिव। ओके, तो किसे कहेंगे वैद्युत आवेश दोस्तों? देखिए वैद्युत आवेश द्रव्य का वह गुण है जिसके कारण वह विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है तथा उनका अनुभव करता है, ठीक है। दो प्रकार के होते हैं, धनावेश और ऋणावेश, प्लस और माइनस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, देखिए आवेश संरक्षण का नियम। आवेश संरक्षण का नियम क्या है? देखिए आवेश संरक्षण का नियम क्या है? आवेश जो चार्ज होता है, ठीक है, जो चार्ज होता है न उत्पन्न किया जा, किया जा सकता है, न ही नष्ट किया जा सकता है, ठीक है। आवेश को न उत्पन्न किया जा सकता है, न ही नष्ट किया जा सकता है। इसे बस केवल एक वस्तु से दूसरी वस्तु में स्थानांतरित किया जा सकता है, ठीक है। आवेश का संरक्षण नियम क्या कहता है? आवेश न तो उत्पन्न किया जा सकता है, न ही नष्ट किया जा सकता है, ठीक है। इसे केवल एक वस्तु से, मान लीजिए यहाँ है एक वस्तु, इस वस्तु से दूसरे वस्तु में क्या किया जाएगा, स्थानांतरित किया जाएगा, ठीक है, भेजा जाएगा, ओके। यही क्या है, आवेश का संरक्षण नियम, ओके। क्या है, आवेश का संरक्षण नियम, ओके। चलिए आगे नेक्स्ट है, देखिए वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है। वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर रखे परीक्षण, मान लीजिए वैद्युत क्षेत्र है, ठीक है, इसके किसी भी बिंदु पर, ठीक है, वैद्युत क्षेत्र के कोई भी बिंदु है, मान लीजिए रखे परीक्षण आवेश के प्रति एकांक आवेश, कोई एकांक आवेश है अकेला, ठीक है, पर कार्यरत वैद्युत बल को, जो इस बल में कार्य आवेश है प्रति एकांक का, इस पर कोई बल कार्य कर रहा है, कार्य कर रहा है आपका, तो उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र ई, ई क्या वेक्टर की तीव्रता कहते हैं, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश के प्रति एकांक आवेश पर कार्यरत बल, वैद्युत बल को उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये वैद्युत क्षेत्र है, ठीक है, ये मान लीजिए इस पर कोई पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है, पॉइंट पे क्या है, परीक्षण आवेश के प्रति आवेश कार्य कर रहा है। मान लीजिए बिंदु पर कोई चार्ज इस पर डाला जा रहा है तो एकांक है, अकेला है, ठीक है। आवेश पर कार्यरत जो बल होगा, इस पर कार्य जो किया जाएगा, जो बल होगा, वही विद्युत बल उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी, ठीक है। इसे ई वेक्टर से हम डिनोट करते हैं, ठीक है। इसका फार्मूला, फार्मूला होता है दोस्तों ई वेक्टर या वेक्टर अपान ये बराबर है अपान क्यू, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ई बराबर एफ बट्टा क्यू, ओके। चलिए आगे देखिए कूलाम का नियम दोस्तों, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, ठीक है, इसको अच्छी तरह पढ़िएगा। देखिए किन्हीं दो स्थित बिंदु आवेशों के बीच कार्यरत वैद्युत बल दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच के दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। कूलाम का नियम क्या कहता है कि किन्हीं दो स्थित बिंदु आवेशों, मान लीजिए बिंदु ये एक है, दूसरा बिंदु ये है, ठीक है, किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच कार्यरत वैद्युत बल, मान लीजिए यहाँ से एक वायर आपने भेज दिया, इसमें इलेक्ट्रिक यानी कि चार्ज इसमें डाल दिया, वैद्युत बल, ठीक है, कह रहा है किन्हीं दो स्थित बिंदु आवे, बिंदु आवेशों के बीच कार्यरत, कोई इसमें कार्यरत है, ठीक है, वैद्युत बल दोनों आवेशों, दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल, ठीक है, परिमाणों क्या है, Q1 मान लीजिए इसको और इसको Q2, ठीक है। इनका गुणनफल के अनुक्रमांति, अनुक्रमानुपाती तथा इनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। बीच की दूरी के वर्ग के, वर्ग क्या हो जाएगा, मान लीजिए बीच की दूरी आर है, वर्ग के आर का स्क्वायर, ठीक है, क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा। तो क्या फार्मूला बन जाएगा, देखिए F equal to, F equal to या अनुक्रमानुपाती कर रहा है ना, Q one upon Q two upon R square, ठीक है, ये होगा। ओके, एक मिनट देख लीजिए एक बार, एफ अनुक्रमानुपाती Q one Q two upon R square, ठीक है। तो क्या होगा कूलाम का नियम, किन्हीं दो स्थित बिंदु आवेशों के बीच कार्यरत वैद्युत बल दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है गॉस का प्रमेय। गॉस का प्रमेय देखिए क्या कहता है, किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, मान लीजिए ये कोई पृष्ठ है, बंद है, ठीक है, इस पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, ठीक है, ये वैद्युत फ्लक्स उस पृष्ठ द्वारा प्रतिबद्ध कुल वैद्युत आवेश का एक बट्टा एप्सिलॉन जीरो का गुना होता है, ठीक है। किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स उस पृष्ठ द्वारा प्रतिबद्ध कुल वैद्युत आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट का गुना होता है, ठीक है। तो इसका फार्मूला क्या होगा, देखिए जो गॉस का प्रमेय है उसको हम फाई ई से डिनोट करेंगे, फाई इक्वल टू हो जाएगा one upon sigma naught sigma Q, ठीक है, ये बनेगा। ओके, देखिए ये बनेगा, ठीक है। गॉस का प्रमेय क्या कहता है, देखिए इसमें कुछ पॉइंट बताता हूँ। देखिए अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के निकट उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है, इसका रेखीय घनत्व तो होगा इक्वल टू Equal to lambda upon कोष्टक में टू पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, आर, ओके, ये होगा। ओके दोस्तों, इसको याद रखिएगा। तो गॉस का प्रमेय क्या होता है? किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स उस पृष्ठ द्वारा प्रतिबद्ध कुल वैद्युत आवेश का एक बट्टा एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो गॉस का प्रमेय इसमें किससे डिनोट करेंगे? वैद्युत आवेश फाई, ओके। चलिए नेक्स्ट देखिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है? देखिए, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट वह ऊर्जा है जो किसी इलेक्ट्रॉन से एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर अर्जित होती है। क्या है इलेक्ट्रॉन वोल्ट? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट वह ऊर्जा है जो किसी इलेक्ट्रॉन से एक वोल्ट विभवांतर, एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर अर्जित होती है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर क्या होता है? एक, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर क्या होता है? एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, ठीक है, दस के पावर माइनस उन्नीस जूल, ओके, जूल में पूछेगा जूल हो जाएगा, ओके। तो देखिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट वह ऊर्जा है जो किसी इलेक्ट्रॉन से एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर अर्जित होती है। एक इलेक्ट्रॉन बराबर क्या होता है? एक दशमलव छः गुणे दस के पावर उन्नीस, ओके। चलिए नेक्स्ट, अगला है देखिए ये वैद्युत फ्लक्स। वैद्युत फ्लक्स क्या है? देखिए वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से अभिलंबवत दिशा में, वैद्युत क्षेत्र में स्थित, ठीक है, किसी क्षेत्रफल से अभिलंबवत, अभिलंबवत, ठीक है, अभिलंबवत दिशा में गुजरने वाले विद्युत बल रेखाओं की संख्या को वैद्युत फ्लक्स कहते हैं। जितनी भी ये रेखाएं बीच में जाएंगी, ठीक है, ये सब, इन सब रेखाओं की संख्या क्या होगी? वैद्युत फ्लक्स, ठीक है। वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से अभिलंबवत दिशा में गुजरने वाली विद्युत बल रेखाओं की संख्या को वैद्युत फ्लक्स कहते हैं, ठीक है। इसका मात्रक होता है वोल्ट मीटर। क्या होता है? Volt metre. और दोस्तों इसका फार्मूला है जिस पे क्वेश्चन होता है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है इस पे, हर साल क्वेश्चन इस पे पूछा है, ठीक है। Phi equal to, phi equal to E A कॉस थीटा, ठीक है, ये कॉस थीटा, ओके, ये याद रखिएगा, ये कॉस थीटा है, कॉस थीटा, ठीक है। तो वैद्युत फ्लक्स क्या है? वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से अभिलंबवत दिशा में गुजरने वाले विद्युत बल रेखाओं की संख्या को वैद्युत फ्लक्स कहते हैं, ओके। इसका मात्रक वोल्ट मीटर है, ओके। ये दोस्तों ये सातों को सातों खत्म हो गया, ओके। तो इसको अच्छी तरह आप अपने नोट्स में लिख लीजिएगा, जो भी नोट्स होगा, और इसको बार-बार रिवाइज करिएगा, इसको याद कर लीजिए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है सातों, और परीक्षा में हिट करेगा, श्योर है, ओके। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ओके। ठीक है, थैंक यू।